मैंने पहले कहा कि अगर आप सच में हवे में नहीं है तो आप कहीं भी बहुत आराम से रह सकते हैं मुझे लगता बिग बॉस का घर रोव या आपका घर हो मुझे अच्छा लगा उनका जो वह जैसा उन 144 वे साव रहे उन्होंने अशा कोई काम नहीं किया कि जिससे वो कुछ और बनने की कोशिश करें तो मुझे लगता है कि वो जो फॉर्मेट है बिग बॉस का उस फॉर्मेट में जिस तरह का इंटरटेन्मेंट निकल के आना चाहिए उसके लिए वहां लडाई करना पड़ेगा जगडा करना पड़ेगा आपको हर बात पर जो है लेना देना है हम चुप रहेंगे तो इस तरह के लोगों के लिए वो शो नहीं है बेसिकली वो इस तरह के शो है कि अगर कोई गलत बात कर रहा है तो आप उसका जबाब दो आप उससे लड़ो उससे जगड़ो मैं जब बिग बॉस में था तो मुझे याद आया उर्वशी ने एक दिन सुबह मेरा नास्ता बना रही थी और उन्होंने उसमें बहुत सारा मिर्ची बहुत सारा नमक डाल के उसको बहुत खराब कर दिया अपने हिसाब से उन्होंने खराब कर दिया उनको टास्क मिला था बिग बॉस में टास्क दिया था कि आप जो है नास्ते को खर पुरा मिर्ची नमक किसे तो कुछ बोला ही नहीं कि मोला मेरे घर में अगर ऐसा होता मेरी माबहन मेरे लिए बनाती थोड़ा नमक ज्यादा हो तो घर में चिला आठे तो अब आहर कैसे छिलाओगे तो हम इसलिए वहां पर उस तरह से थे गया तो भी ते और उसको फॉर्मेट में इंतरेन करना जानते कि भाई हम क्या है उससे मतलब नहीं है यहां पर क्या करना है उसी सहलो करते हैं वो आतरेंद कर रहे हैं और लोगों को मजा रहा है खुद भी देखता Hour गोजे भी मजा था बहुत मस्ति और सबसे ज्यादा तो मस्ति आम रफाली जी नहीं यहां और मुझे लागता है और अर्चना झाल, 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 झाल